Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मंत्रिमंडल सचिवालय Cabinet Secretariat की न्यू रिक्रूटमेंट Notification के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में, कौन-कौन इसमें आवेदन कर सकता है, कैसे आपको आवेदन करना है और फॉर्म आपको कहाँ मिलेगा, इन सभी डिटेल्स के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो इस वैकेंसी या Notification से रिलेटेड जानकारी आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगी। वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर इस वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। और ये ध्यान रखिएगा, ये Notification या शॉर्ट नोटिस आपको जॉब रास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा। पिन comment में या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया हुआ है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, ये इसका ऑफिशियल वैकेंसी नोटिस है जिसमें एप्लीकेशन इनवाइट किए गए हैं इंडियन नेशनल से, जो कि एलिजिबिलिटी कंडीशंस रखते हैं, जिसमें फ्रेंड्स आपका क्वालिफाइड होना गेट एग्जाम ज़रूरी है। और ये फ्रेंड्स आपका कंप्यूटर साइंस या आईटी या आपका इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में होना चाहिए। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है जो कि 160 वैकेंसीज आपकी यहाँ पर है डेप्यूटी फील्ड ऑफिसर टेक्निकल के लिए। अब यहाँ पर देखिए जो क्वालिफिकेशन है वो फ्रेंड्स आपकी बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग आपके पास होनी चाहिए, या बैचलर डिग्री इन टेक्नोलॉजी आपके पास होनी चाहिए, या मास्टर डिग्री इन साइंस आपने की हुई है तो आप इसमें आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर है 21 सितंबर 2024 का, उसमें ये आपका नोटिस जारी होगा और 21 सितंबर 2024 से ही आपका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएगा अप्लाई होना। और यहाँ पर फ्रेंड्स 21 अक्टूबर 2024 तक आप इसमें जो है आवेदन यहाँ पर कर पाएंगे। तो ये इसका शॉर्ट नोटिस है जिसमें फ्रेंड्स वैकेंसी की जानकारी आपको दी गई है और जो एज लिमिट है वो फ्रेंड्स 30 साल से ज़्यादा आपकी यहाँ पर नहीं होनी चाहिए। अब बात करते हैं इसकी फर्दर डिटेल्स के बारे में और इसके एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये इसका फुल Notification है, एडवर्टाइजमेंट नंबर zero one slash two thousand twenty four और क्लोजिंग डेट 30 डेज है। और 30 डेज का मतलब यहाँ पर क्या है, 21 अक्टूबर 2024। यहाँ पर फ्रेंड्स दोबारा आपसे कहा गया है इंडियन नेशनल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने graduate aptitude test and engineering GATE exam आपने दिया है और वैलिड गेट का स्कोर कार्ड है आपके पास, गेट 2022 का, 23 का या 24 का, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं डेप्यूटी फील्ड ऑफिसर पोस्ट के लिए, जो कि ग्रुप बी की वैकेंसी है। इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो टोटल मंथली सैलरी मिलती है वो पचानवे हज़ार रुपये अप्रॉक्स आपको यहाँ पर मिलेगी। एज लिमिट 30 साल से ज़्यादा आपकी यहाँ पर नहीं होनी चाहिए और क्वालिफिकेशन बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, मतलब बीई या बीटेक या आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए इन साइंस या कोई भी अदर टेक्निकल या साइंटिफिक डिसिप्लिन में। अब यहाँ पर देखिए जो डिसिप्लिन है वो आपको दिए गए हैं, जैसे कंप्यूटर साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपकी 80 वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में भी आपकी 80 वैकेंसीज हैं। टोटल 160 वैकेंसीज आपकी यहाँ पर जारी की गई हैं। जो सब्जेक्ट पेपर है गेट का, उसमें देखिए अपने सीएस में और ईसी में आपके पास जो है गेट का स्कोर कार्ड होना चाहिए। जो भी एप्लीकेशन फॉर्म क्लोजिंग डेट तक यहाँ पर जो है मिलेंगे, उनमें फ्रेंड्स उनके बेसिस पर एक मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी जो कि वैलिड होगी गेट स्कोर के बेसिस पर। और इसमें फ्रेंड्स फाइव टाइम कैंडिडेट को यहाँ पर बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। तो आपका यहाँ पर कोई भी एग्जाम नहीं होगा, आपका यहाँ पर इंटरव्यू होगा। अब इंटरव्यू कहाँ कहाँ पर होगा, तो इंटरव्यू होगा आपका चेन्नई, गुरुग्राम, गुवाहाटी, जम्मू, जोधपुर, कोलकाता, लखनऊ एंड मुंबई में। तो आप इनमें से कोई भी एक सेंटर आप चूज कर सकते हैं। सिलेक्शन फ्रेंड्स यहाँ पर गेट स्कोर और इंटरव्यू के बेसिस पर ही होने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स जनरल इंस्ट्रक्शंस आपको दिए गए हैं कि मतलब कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। तो देखिए एलिजिबल कैंडिडेट को फॉर्म को, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उसे आपको ड्यूली फिल करना है। सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज आपकी मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट की और आपके फ्रेंड्स मैट्रिकुलेशन की, टेन प्लस टू की, बीई बी टेक या एमएससी की, वैलिड गेट का स्कोर कार्ड, कास्ट सर्टिफिकेट, ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो है सेंड करना होगा। एप्लीकेशन फॉर्म टाइप होना चाहिए ए फोर साइज पेपर पर इंग्लिश में और कैपिटल लेटर्स में ब्लैक या ब्लू पेन से आप इसे फिल करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इसे सेंड कर देना है दिए गए इस एड्रेस पर जो कि आपको यहाँ पर दिया गया है। इस डेट तक आपको यहाँ पर जो ऑर्डिनरी पोस्ट होती है साधारण डाक, उसके थ्रू आपको इसे सेंड करना होगा। लास्ट डेट क्या है, तो लास्ट डेट आपको देखिए यहाँ पर दी गई है 21 अक्टूबर 2024। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको यहाँ पर जनरल टर्म्स एंड कंडीशन आपको दी गई है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है ये ऑल इंडिया ट्रांसफर लाइबिलिटी के बेसिस पर है और एग्जैक्ट डेट एंड टाइम और सेंटर जो है शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को ईमेल के जरिए जानकारी प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको दिया गया है इसका एप्लीकेशन फॉर्म। अब यहाँ पर आपको आपकी फ़ोटो लगानी है। फोटो लगाने के बाद यहाँ पर जब आप फोटो लगा देंगे आपको सेल्फ अटेस्टेड करना है, ऐसे क्रॉस साइन कर देना है। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपका सब्जेक्ट या स्ट्रीम है वो आपको देना है, कॉरस्पॉन्डिंग सब्जेक्ट पेपर और कोड क्या है गेट का वो आपको देना होगा और चॉइस ऑफ सेंटर आप दे सकते हैं। तो आपको जो सेंटर्स की लिस्ट मैंने अभी थोड़ी देर पहले शो की है, मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ यहाँ पर कि आपको फ्रेंड्स जो ये सेंटर्स दिए गए हैं चेन्नई, गुरुग्राम, गुवाहाटी, जम्मू, जोधपुर, कोलकाता, लखनऊ और मुंबई, इनमें से आप कहाँ पर अपना इंटरव्यू देना चाहते हैं वो आप देंगे। कैपिटल लेटर्स में आपको यहाँ पर आपका नाम देना है, नेशनलिटी में इंडियन, जेंडर क्या है आपका वो आपको देना है, कॉरस्पॉन्डेंस मतलब प्रेजेंट एड्रेस विद स्टेट और पिन कोड आपको देना होगा, मोबाइल नंबर और मेल आईडी यहाँ पर ये मैंडेटरी है क्योंकि फ्रेंड्स आगे की जो भी फर्दर कम्युनिकेशन होगी वो आपको इन पर ही दी जाएगी।
इसके बाद फादर नेम, मदर नेम और डेट आपको यहाँ पर देनी है, date of birth, date, month and year, और आपका प्लेस देना है कहाँ पर आपका जन्म हुआ है। क्लोजिंग डेट जो है, जो क्लोजिंग डेट है बाई इक्कीस अक्टूबर 2024, इस डेट पर आपका एज कितना होगा वो आपको काउंट कर कर यहाँ पर मेंशन करना है। तो आप एज कैलकुलेटर की हेल्प ले सकते हैं और उसके बाद काउंट कर कर दे सकते हैं। आपका रिलीजन क्या है, इसके बाद किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, जनरल, एससी या एसटी आपको टिक करना होगा। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपके फ्रेंड सर्टिफिकेट की वो भी आपको सेंड करनी होगी। एक्स सर्विसमैन है तो आप अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं और सेल्फ आपको अटेस्टेड कॉपी आपको सेंड करनी होगी आपके डिस्चार्ज की। मैरिटल स्टेटस क्या है वो आपको देना है, मैरिड है, अनमैरिड है। अगर आप मैरिड हैं तो स्पाउस का नाम, रिलीजन क्या है स्पाउस का और नेशनलिटी क्या है स्पाउस की वो देनी होगी। अनमैरिड है तो आप इन्हें ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स एजुकेशन क्वालिफिकेशन में देखिए टेंथ, ट्वेल्थ डिग्री, आपके पास बीई, बीटेक जो भी है उसकी क्वालिफिकेशन, आपको यूनिवर्सिटी का नाम, ईयर ऑफ पासिंग, कब से कब तक आपने ये कोर्स किया है, कौन कौन सब्जेक्ट पढ़ी है, टोटल परसेंटेज क्या है वो आपको देना है। गेट एग्जामिनेशन का जो आपका स्कोर कार्ड है जिसकी सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आप सेंड करेंगे तो ईयर ऑफ पासिंग क्या है, गेट का रोल नंबर क्या है, सब्जेक्ट पेपर और कोड क्या है, गेट का स्कोर क्या है और गेट स्कोर कब तक वैलिड है उसकी जानकारी आपको देनी होगी। और ये गेट के स्कोर कार्ड पर आपको जानकारी मिल जाती है। अगर आप एम्प्लॉयड हैं तो आप यस कर सकते हैं और अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। डिपार्टमेंट रैंक क्या है, पे लेवल कौन सा है, डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है और आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट देना होगा। नहीं है तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसके बाद प्लेस और डेट का नाम दीजिए। प्लेस मतलब जहाँ से आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं और यहाँ पर आपको सिग्नेचर करना है और उसके बाद फ्रेंड्स दिए गए एड्रेस पर आप इसे सेंड कर सकते हैं ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू। अब आपके जो कास्ट सर्टिफिकेट्स हैं उनके देखिए जो फॉर्मेट है वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। आपको जो फॉर्मेट दिया गया है इसी फॉर्मेट के आपके पास सर्टिफिकेट्स यहाँ पर होने चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो एड्रेस है वो दोबारा आप ध्यान से चेक कर लीजिए। आपको Notification में ही एड्रेस आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। आपको इस एड्रेस पर इसे सेंड करना है और ये सिर्फ ऑर्डिनरी पोस्ट के थ्रू ही आप इसे सेंड करेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप यहाँ पर Cabinet Secretariat का जो ऑफलाइन फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है, एलिजिबिलिटी कंडीशंस के अलावा आपको कैसे अप्लाई करना है, सारी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। बाकी की जानकारी आप जॉबरास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.